हेलो प्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं चानल आज के वीडियो में मैं आप लोगों को कैसे हम QRMP स्कीम से आपट आउट कर सकते हैं उसका तरीका बताऊंगी काफी लोगों ने मुझ से पूछा है क्योंकि वो लोग परिशान हुचोके हैं कि QRMP स्कीम को फॉलो करने में तो कैस कैसे आपट आउट कर सकते हैं उसका option कहां मिलता है GST Portal में उसके रिगार्डिंगों ने पूछाता तो आज के वीडियो मेरा उन लोगों के लिए है कि आप कैसे आपट आउट कर सकते हैं वो QRMP स्कीम से तो आइए में आपको बताती हूं तो उससे पहले अगर आपने मेरे बट आपको यह में clear कर दूँ कि कहीं पर आपट आउट करने का option नहीं है आपको opt-in करने का option है इसकी में तो जब आप services में जाएंगे services में भी return में आप जाएंगे तो सबसे last option है opt-in for quarterly return आप opt-in for quarterly return टिक करेंगे तो कुछ ऐसे आपको दिखेगा जिसमें वो आपसे financialia select करने को बोलेगे अभी अपना जो 2021 का last quarter चल रहा है जिसका selection हो चुका है अब जो नया selection है वो आपको नए financialia के first quarter के लिए ही आएगा तो यहां पर इसलिए financialia 21-22 दिख रहा है इसमें आप जैसी search पे click करेंगे तो यह यहां पर हर quarter की information आ जाएगी तो अभी तो खेर first quarter के लिए ही option available है यहां पर quarterly में already selected है बट अगर मैं नहीं select करना चाती हूं तो आप इसको यहां monthly कर सकते हैं और monthly करने के बाद जो यह आपका action है उसको आप save कर दीजे और आप okay कर दीजे तो जैसी आप okay करेंगे तो आपका यह action successfully save हो जाएगा फिर आपको यहां applicable return due dates भी पता चल जाएगे कि आपकी हर मैने की due dates क्या है जो कि आप monthly हो जाएगी तो यह इतना आसान तरीका है opt in करने का और opt in में भी आपको monthly select करने का तो ऐसे आप अपने qrmp scheme से opt out को सकते हैं तो hope आपको यह video मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे like करें शेर करें और मेरे चानल को subscribe कीजे थांक यू